Hello friend, welcome to my channel. मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त अमित कुमार सिंह। आज मैं आपको केमिकल सेक्टर की दमदार कंपनी बताऊंगा, कंपाउंडिंग मशीन बताऊंगा। 2022 दिवाली तक शेयर का दाम 8-9 हजार हो जाएगा। ये कंपाउंडिंग मशीन है जिसमें आपका पैसा कई गुना हो सकता है। आने वाले 10-15 सालों में, 20-25 सालों में शेयर डबल पे डबल होता ही रहेगा। तो अगर आप लोग इस कंपनी में पैसे लगा के रखें तो भैया होल्ड कीजिएगा, और नहीं पैसे लगाए हैं तो पैसा लगाइएगा। 10-12 साल पहले भी केमिकल कंपनी पैसा बन रहा था, 4-5 साल पहले भी केमिकल कंपनी पैसा बन रहा था, आज भी पैसा बन रहा है और आगे भी पैसा बनेगा। लेकिन पैसा किनका बन रहा है? जो लोग होल्ड कर रहे हैं, जो लोग परेशान होकर बेच दे रहे हैं, उनका पैसा नहीं बन रहा है। जिनके पास पेशेंस है ना, सिर्फ और सिर्फ पैसा उन्हीं का बन रहा है। लॉन्ग टर्म में तो पैसा उन्हीं का बनेगा जिनके पास पेशेंस होगा। जिनको करेक्शन से डर लगता है उनसे पैसा कभी नहीं बन पाएगा। और आप लोग इस समय किसी भी कंपनी में पैसे लगा के रखें तो बेचिए मत, मार्केट में तेजी होने वाली है, भयंकर तेजी होने वाला है। और इस बार जो ब्रेकआउट होगा वो वीकली चार्ट पे नहीं, मंथली चार्ट पे ब्रेकआउट होगा। और जब मंथली चार्ट पे ब्रेकआउट होता है भाई तो 3-4 महीने तक, 5 महीने तक, 8-9 महीने तक मार्केट चलता ही रहता है। और इसी बीच में कई सारी कंपनी का शेयर डबल ट्रिपल हो जाता है, डबल तो हो ही जाता है। तो जो लोग इन्वेस्टेड रहेंगे वो पैसे बना लेंगे, और जो लोग इस समय मार्केट से बाहर होंगे या फिर करेक्शन होने के इंतजार कर रहे होंगे, फिर यही सब शेयर डेढ़ दो महीने बाद, 3-4 महीने बाद 50-60%, 100% ऊपर में खरीदेंगे। और यही तो होता है इस मार्केट में। जब मार्केट गिरते रहता है तो आप लोग को लगता है कि और भी करेक्शन होगा, और भी करेक्शन होगा। तो ऐसे जो लोग होते हैं भाई वो इंतजार करते ही रह जाते हैं। लेकिन जो लोग थोड़ा-थोड़ा करके पैसे डालते रहते हैं वो पैसे बना लेते हैं। लेकिन जो लोग एकदम बॉटम पे ही खेलना चाहते हैं, टॉप पे बेचना चाहते हैं, वो पैसे कभी नहीं लगा पाएंगे। जो लोग निफ्टी 11,000 आने का इंतजार कर रहे थे, 10,000 आने का इंतजार कर रहे थे, अब तो वो लोग ऊपर भी पैसे लगाएंगे और अभी भी नहीं लगाएंगे। जब ब्रेकआउट हो जाएगा ना, निफ्टी लाइफ टाइम हाई लगा देगा, bank Nifty life time high लगा देगा, तब जाके पैसे लगाएंगे। हम तो बहुत दिनों से चिल्ला चिल्ला के बोल रहे हैं ये बॉटम बन चुका है, बॉटम बन चुका है। दो बार मैं वीडियो बनाया भाई, मेरी वीडियो बनाने के बाद तीन चार सौ पॉइंट नीचे भी गया था, तो 15,701 बाइंग लेवल था। लेकिन जो लोग बॉटम पे खेलना चाहते हैं वो तो खरीद ही नहीं पाए होंगे। जब 15,700 को तोड़ा होगा तो 11,000 आने का इंतजार कर रहे होंगे। तो भैया इस तरह से आप पैसे नहीं बना पाएंगे। आपको जो कंपनी अच्छी लगती है उसमें आप पैसे लगाइए और चलने का इंतजार कीजिए। यूएस मार्केट जब चलना स्टार्ट करेगा तो फिर तो आग लग जाएगा। तो भैया ये जो कंपनी है उसका नाम है फाइन ऑर्गेनिक। बड़े बड़े प्लेयर्स इनके क्लाइंट्स हैं, H U L, Dabur, Marico, Asian Paint, Berger Paint, PVC pipe बनाने वाली कंपनी, पीवीसी फिटिंग बनाने वाली कंपनी और भी कई बड़े प्लेयर्स इनके क्लाइंट्स हैं। और ये कंपाउंडिंग मशीन है, तो इस कंपनी में आप लोग पैसा लगा के भूल जाइए और पहले से पैसा लगा के रखे भाई तो शांति से बैठे रहिए। आपके हिसाब से कोई भी स्टॉक नहीं चलने वाला है। आप शांति से बैठे रहेंगे तो ही पैसे बना पाएंगे। उठा पटक होता है, कभी फाइन ऑर्गेनिक चलेगा तो कभी कैम्पस चलेगा तो कभी अल्कल माइन चलेगा तो कभी DEEPAK NITRITE चलेगा तो कभी नवीन फ्लोरिंग चलेगा। लेकिन अगर आप चाहोगे कि नवीन फ्लोरिंग चलता रहे, DEEPAK NITRITE चलता रहे, तो भैया ऐसा कभी नहीं हो सकता। फाइन ऑर्गेनिक पे मैं पहले भी कई बार वीडियो बना चुका हूं। जब ये स्टॉक चल नहीं रहा था भाई, मैं तब भी वीडियो बना रहा था और मैं 6000 का टारगेट दे रहा था, 5000 का टारगेट दे रहा था। आप लोग को पता हो गई, आप लोग को मैं पुराने वीडियो भी दिखाना चाहूंगा। तो ये वीडियो मैं 4 सितंबर 2018 को बनाया था। यहाँ पे आप थंबनेल में देख सकते हो क्या लिखा हुआ है, 4000% का रिटर्न देगा। किस प्राइस से वीडियो बनाया था आप लोग को मैं वीडियो प्ले करके भी दिखाना चाहूंगा। तो ये वीडियो मैं 1108 रुपए के प्राइस से बनाया था 4 सितंबर 2018 को। और मेरी वीडियो बनाने के बाद ये स्टॉक 10-20% ऊपर भी गया था और उसके बाद करेक्शन हुआ था। मैं जिस प्राइस से वीडियो बनाया था उससे नीचे भी चला गया था। फिर कोविड 19 में अच्छा खासा करेक्शन हुआ और जब तेजी हुई तो सभी chemical company में आग लगा हुआ था, लेकिन फाइन ऑर्गेनिक पच्चीस छब्बीस सौ रुपए के प्राइस पे घूम रहा था, सत्ताईस अट्ठाईस सौ रुपए के प्राइस पे घूम रहा था। पर जब ये स्टॉक चलना स्टार्ट किया तो 6000 रुपए तक चला गया और किसी को पता भी नहीं चला। और मेरा 6000 का टारगेट अचीव होने के बाद ये स्टॉक नीचे भी आया। कई लोग कमेंट किए कि सर मेरे को लॉस हो रहा है, मैं तो आपकी वीडियो देख के पैसा लगाया था, 6000 रुपए में खरीदा हूं, 1000 रुपए का नुकसान हो रहा है, 500 का नुकसान हो रहा है। तो भैया आप लोग एक बात बताइए, जो लोग 1100 रुपए के प्राइस में खरीदे थे क्या उनका पैसा तुरंत बन गया था? बाई करने के बाद ये स्टॉक नीचे भी गया था। आप लोग अगर कुछ दिन पहले 6000 रुपए में खरीदे थे तो खरीदने के बाद स्टॉक नीचे भी गया और आज के रेट में ये स्टॉक 6000 रुपए के ऊपर ट्रेड कर रहा है। तो भैया आप जिस समय खरीदोगे उस समय पैसा नहीं बनने वाला है।
कुछ दिन पहले भाई मैं पेड सर्विस स्टार्ट किया हूँ, जिनको भी PORTFOLIO क्रिएट करवाना है वो मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे Contact Number दे रखा हूँ। टेलीग्राम ज्वाइन करना चाहते हैं तो टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं। मैं कोशिश करूँगा भाई आपको अच्छा से अच्छा PORTFOLIO बना के देने का। कांटेक्ट कीजिए मुझसे, पेड सर्विस चाहिए तो।
और आप जब भी किसी कंपनी पैसे लगाते हैं किसी भी कंपनी में, तो आप मान के चलिए कि आपके बाइंग प्राइस से वो स्टॉक 25 से 30% नीचे ट्रेड करेगा ही करेगा, तभी जाके पैसे लगाइए, क्योंकि ऐसी कोई भी कंपनी नहीं है जिसमें करेक्शन नहीं होता है। हम आपको ये बता सकते हैं ये फाइन ऑर्गेनिक एक अच्छी कंपनी है, पैसा बनेगा।
आप अगर डेट और टाइम देख के पैसे लगाएंगे कि मुझे छह महीने पैसा डबल चाहिए, दो महीने पैसे डबल चाहिए, एक साल में पैसा पांच गुना चाहिए, तो तो पैसे कभी नहीं बना पाएंगे। और जो लोग भी कमेंट कर रहे थे कि छह हजार का टारगेट कब अचीव होगा, छह हजार का टारगेट कब अचीव होगा, तो भैया तो भैया मेरा छह हजार का टारगेट अचीव हो चुका है फाइन ऑर्गेनिक में। लेकिन भैया हम कोई भी स्टॉक दो चार सालों के रिकमेंड नहीं करते, पचास साठ परसेंट रिटर्न बनाने के लिए बिल्कुल भी नहीं करते। तो आप लोग भी इस मार्केट में पैसे लगाइए तो पचास साठ परसेंट रिटर्न बनाने के लिए बिल्कुल ही पैसे मत लगाइए, अपना पैसा कम से कम दस गुना करने के लगाइए। और ये दस गुना आज खरीदोगे, डेढ़ दो साल बाद नहीं होने वाला है। शेयर मार्केट में पैसे लगाइए तो बड़ा पैसे बनाने के लिए पैसे लगाइए, आप होल्ड करेंगे तो ही पैसे बनेगा। आज के डेट में जो भी छोटी छोटी कंपनी है जो मैं आप लोग को बताता हूं, उसमें आपका पैसा तुरंत थोड़ी ना बन जाएगा। हालांकि वो बात अलग है कि सभी स्टॉक चल रहे हैं, लेकिन कभी ना कभी तो सिक्को इंडस्ट्री रुके गई, CHEMCRUX रुके गई, प्रीति रुके गई, शंकरलाल रुके गई, और भी जो मैं कंपनी बताया हूं आप लोग को रुके गई, Dixon, Apple, Alkyl Amines, Balaji Amines, इस समय नहीं चल रहा है ना। लेकिन जब मैं बताया था तो कोई पांच गुना हो गया, कोई दस गुना हो गया, और फिर से चलेंगे, फिर से डिक्सन चलेगा, एप्पल भी चलेगा, बालाजी माइंस भी चलेगा, एल्कल माइंस भी चलेगा, DEEPAK NITRITE भी चलेगा। तो भैया होल्ड करना पड़ता है, पेशेंस नहीं है पैसा मत लगाइए, क्योंकि जब स्टॉक नहीं चलता है तो आप लोग लॉस बुक करके निकल जाते हैं, तो फिर पैसे क्यों लगाते हैं। और अभी इस कंपनी का क्या प्राइस चल रहा है वो भी मैं आपको दिखाना चाहूंगा। तो अभी इस कंपनी का प्राइस जो चल रहा है वो छह हजार नौ सौ तेईस रुपया पंचानवे पैसा और लाइफ टाइम हाई है छह हजार नौ सौ अस्सी रुपया। और आज ये स्टॉक फिर से लाइफ टाइम हाई लगाया है भाई। तो भैया पैसा किनका बन रहा होगा? जो लोग परेशान होके बेचे नहीं होंगे फाइन ऑर्गेनिक को, अब ये नहीं सोचे होंगे कि अरे मेरा पैसा तो बन ही नहीं रहा है, चलो मैं कुछ और खरीद लेता हूं। तो देखो भाई, जब कोई स्टॉक चलता है तो फिर ऐसी तेजी होती है, ऐसी तेजी होती है, फिर कोई खरीद नहीं पाता है। जब एल एन टी इन्फोटेक में तेजी हुई कितने लोग पैसे लगा पाए, जब टाटा एलेक्सी में तेजी हुई तो कितने लोग पैसे लगा पाए, जब निखिल एडहेसिव में तेजी हुई तो कितने लोग पैसे लगा पाए। तो भैया पैसा वही लोग बना पाते हैं जो लोग खरीद के बैठे रहते हैं, जो परेशान होते रहते हैं, पैसा उन्हीं का बनता है। बाकी लोग तो तेजी होने के बाद खरीदते हैं। और मैं जब वीडियो बनाया था फर्स्ट टाइम तो इस कंपनी का मार्केट कैप क्या था भाई, वो मैं आपको दिखाना चाहूंगा। तो भैया उस समय जो मार्केट कैप था वो तीन हजार तीन सौ अंठानवे करोड़ का मार्केट कैप था। और अभी इस कंपनी का मार्केट कैप क्या है वो भी मैं आपको दिखाना चाहूंगा। तो अभी इस कंपनी का मार्केट कैप जो है वो इक्कीस हजार एक सौ अंठानवे करोड़ का मार्केट कैप है। लेकिन 4 सितंबर 2018 को तीन हजार तीन सौ अंठानवे करोड़ का मार्केट कैप था और अभी इक्कीस हजार एक सौ अंठानवे करोड़ का मार्केट कैप है। और आगे भी इस कंपनी का मार्केट कैप बढ़ेगा ही बढ़ेगा। अब कुछ लोग ये सोचेंगे कि बहुत बड़ी कंपनी बन चुकी है तो आगे पैसा नहीं बनेगा। तो इस तरह के जो लोग होते हैं भाई वो पैसे नहीं बना पाते। आपको खुल के बता दे रहा हूं, दस साल बाद ही पैसे नहीं बना पाते। आपको अच्छी कंपनी खरीदना है कि मार्केट कैप देखना है? आप अच्छी कंपनी खरीदेगा तो ही तो पैसा बनेगा ना। आप रातों रात विजय केडिया बनना चाहिएगा, वॉरेन बफेट बनना चाहिएगा, तो वो कभी नहीं कर पाइएगा। जब रिलायंस इंडस्ट्रीज का मार्केट कैप इक्कीस बाईस हजार करोड़ का होगा और उस समय जो लोग भी ये सोचे होंगे कि रिलायंस इंडस्ट्रीज बहुत बड़ी कंपनी है तो मैं पैसा नहीं लगाता हूं, तो, तो पैसा लगा ही नहीं। और आज के डेट में देख लो रिलायंस इंडस्ट्रीज का मार्केट कैप क्या है। जब टीसीएस का मार्केट कैप इक्कीस बाईस हजार करोड़ का होगा तो उस समय जो लोग भी सोचे होंगे कि बहुत बड़ी कंपनी है, ये है वो है, या फिर महंगा स्टॉक है, तो भैया आज भी महंगा स्टॉक है। जो लोग दस बारह साल पहले ये सोचे होंगे कि मार्केट बहुत महंगा है, बहुत चला हुआ मार्केट है, तो भैया आज भी मार्केट महंगा ही है और आज भी चल रहा है। तो अच्छी कंपनी खरीदिए, मार्केट कैप कुछ भी हो सकता है, इक्कीस हजार करोड़ का मार्केट कैप हो सकता है, पांच सौ करोड़ का मार्केट कैप हो सकता है, पांच लाख करोड़ का मार्केट कैप हो सकता है, लेकिन आपको तो अच्छी बिजनेस वाली कंपनी पैसा लगाना है ना। कुछ भी खरीद लेंगे तो पैसा तो नहीं बनेगा। तो आप लोग फाइन में पैसे लगाइए, पैसा बनेगा।
तो भी लोग मेरे लिंक से Demat Account ओपन कराएंगे उनको Intraday टिप्स फ्री में दिया जाएगा। अगर फिर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। पहले से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल बटन प्रेस करना, बेल बटन प्रेस नहीं करोगे तो मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोग को मिल नहीं पाएगा। आप लोग क्वालिटी कंपनी पैसा लगाएं तभी जाके आपका पैसा बनेगा लॉन्ग टर्म में। धन्यवाद।